राहुल गांदी के बयान पर भड़की सिंगर एश्वरेय राय और अमिताब बच्चन का जिक्र कर बुरे फसे राहुल सोना महापात्रा ने एश्वरेय राय का नाम लेने पर सुनाई खरी खोटी भाशनों में महिलाव को अपमानित करते हैं राहुल गांदी कॉंग्रिस नेता राहुल गांदी अक्सर अपनी बयानबाजी की वज़े से काफी चर्चा में रहते हैं कई बार ऐसा भी होता है कि बातों ही बातों में राहुल गांदी बॉलिवुड सेलबरिटी का नाम ले लेते हैं जिसके कारण वो ट्रोलर्स के निशाने पर आ जाते हैं भारत जोडो नियाय यात्रा के दोरान भी उन्होंने अपने भाशन में एश्वरिया राय और अमिता बच्चन का जिक्र किया जिसकी वज़े से वे अब काफी ट्रोल हो रहे हैं सोना महापात्रा ने भी एश्वरिया राय का नाम लेने के कारण कोंग्रेस नेता को खरीखोटी सुनाई है 20 फरवरी को राहूल गांदी भारा जोडोनिया यात्रा के दोरान राम मंदीर प्रांट परतिष्ठा कार्यकरम को लेकर प्येम नरहिंद्र मोधी पर निशाना साधते नजर आये थे अपने भाशन में उन्होंने एश्वरिया राय के नाम कभी जिक्र किया देश की राजनेती में बेवजय एश्वरिया राय का नाम घसीटा गया तो मशूर सिंगर सोना महापात्रा ने इस पर अपनी बात रखी उन्होंने राहूल गांदी के लिए एक्स पर पोस्ट किया कुछ राजनेता फायदा उठाने के लिए अपने भाशनों में महिलाव को अपमानित करते हैं यकीनन कुछ लोग किसी की मा, बहन को इसी तरह अपमानित करते होंगे सोना महापात्रा के अलावा सोशल मीडिया यूजर्स भी एश्वरय राय को लेकर किये गए कमेंट पर राहूल गांदी को ट्रोल कर रहे है मंगलवार को तरपरदेश परियागराज यात्रा के दोरान जनसभा को संबोधित करते हुए काहा था कि क्या आपने राममंदीर प्रान परतिष्ठा देखी क्या आपने वहाँ कोई OBC, SC, ST का चहरा देखा इसमें अमिताबच्चन, एश्वर्य राय और PM मोधी शामिल हुए थे लेकिन वहाँ हमने उन लोगों को नहीं देखा जो असल में देश चलाते हैं बतादे की 22 जनवरी को आयोध्या में राममंदीर प्रान परतिष्ठा कारेक्रम का आयोजन हुआ था राममंदीर प्रान परतिष्ठा में अमिताबच्चन, अविश्येक बच्चन के साथ अयोध्या पोचे थे लेकिन एश्वर्य राय इस कारेकरम का हिस्सा नहीं बनी थी